कहानी की शुरुआत में हम यू नाम के एक लड़के को देखते हैं, जिसका बचपन बहुत मुश्किलों भरा रहा है। उसके माता पिता उसके साथ अच्छा व्यवहार नहीं करते थे, उसे बिल्कुल प्यार नहीं करते थे। और एक समय था जब यू के पिता उसे मारना चाहते थे, लेकिन यू तो किसी तरह बच गया, लेकिन उसके माता पिता मारे गए। यू को एक अनाथालय में लाया जाता है, जहां वह वहां के केयरटेकर से मिलता है, जो उसे मीका और अन्य बच्चों से मिलवाता है। दूसरे बच्चे यू का स्वागत करते हैं, लेकिन उसके साथ जो हुआ उसके बाद वह दूसरों पर भरोसा नहीं कर सका। लेकिन फिर भी अनाथालय के बाकी बच्चे यू को अपना दोस्त बनाने की पूरी कोशिश करते हैं। जैसे जैसे समय बीतता है, यू खुलने लगता है और वह दूसरे बच्चों को अपने नए परिवार के रूप में स्वीकार करता है। लेकिन उसकी खुशहाल जिंदगी में तब ब्रेक लग जाता है जब पूरी दुनिया में एक वायरस फैल जाता है जो तेरह साल से ज्यादा उम्र के लोगों की जान ले लेता है। यू और अन्य बच्चे अब जीवित हैं और उन्हें कुछ वैम्पायर मिलते हैं जो उन सभी का अपहरण कर लेते हैं अपने फायदे के लिए। अब चार साल बाद हम यू और दूसरे बच्चों को देखते हैं जिनसे जबरन खून खींचा जाता है, जिसे पिशाच पीते हैं। लेकिन अब यू थक गया है और यहाँ से भागना चाहता है। अपने दोस्त मीका से बात करते समय वह दो पिशाचों को देखता है जो मासूम बच्चों को मार रहे हैं। यह देखकर यू का खून खौलने लगता है और वह पिशाच पर हमला करने के लिए दौड़ता है। हालांकि यू केवल बारह साल का लड़का है और वह वैम्पायर का सामना करने में असमर्थ है। यह देखकर कि एक वैम्पायर उसे नीचे फेंकने जा रहा है, मीका डर जाता है और अपने दोस्त की जान की भीख मांगता है, लेकिन वह पिशाच यू को छोड़ने वाला नहीं है। तभी वहां एक अच्छा वैम्पायर आता है जिसका नाम फरीद है और वह दूसरे पिशाचों को बच्चे को छोड़ने के लिए कहता है। मीका मुस्कुराता है और फरीद के पास जाता है और वह पिशाच उसे अपने महल में आमंत्रित करता है। शाम को सभी बच्चे खाना खा रहे होते हैं और खाना बनाने वाला कहता है कि मीका की वजह से उसे ये खाना मिला है। यू देखता है कि मीका वहां नहीं है और पूछता है कि वह कहाँ है, जिस पर दूसरे बच्चे उससे कहते हैं कि वह फरीद के मायके चला गया है। तब यू समझ जाता है कि मीका ने खाने के बदले उस पिशाच को अपना खून दिया होगा। इस वजह से यू उदास हो जाता है। जब मीका रात को घर आता है तो यू उससे बात करता है। मीका खुश होता है और बताता है कि उसने नक्शा और बंदूक चुरा ली है, वह भी फरीद की हवेली से, ताकि वह यहां से भाग सके। फिर जैसे ही मीका, यू और बाकी बच्चे वहां से भागने की कोशिश करते हैं, फरीद उन्हें पकड़ लेता है और मीका और यू को छोड़कर बाकी बच्चों को बहुत ही बेरहमी से मार देता है। अपने दोस्त को बचाने के लिए मीका बंदूक उठाता है, लेकिन उसे मार देता है। मीका यू को भागने के लिए कहता है, लेकिन यू बंदूक उठाता है और फरीद के सिर में गोली मार देता है। मीका मर रहा है, लेकिन वह अपने दोस्त से कहता है कि तुम्हारे पास यहाँ से भागने का मौका है।
और वह अपने दोस्त को छोड़ना नहीं चाहता, लेकिन यू वहां से भाग जाता है। भूमिगत शहर से बाहर आने के बाद वह गुरेन और उनकी टीम से मिलता है, जो मून डेमन कंपनी के लिए काम करता है, जो एक मानव सैन्य समूह है जो पिशाचों के खिलाफ लड़ता है। गुरेन यू से कहता है कि तुम हमारे साथ लड़ सकते हो, और यू, जो अंदर से टूटा हुआ है, कसम खाता है कि वह हर पिशाच को मार डालेगा। अब चार साल और बीत गए। यू में अब सिर्फ नफरत है। वह दोस्त नहीं बनाना चाहता क्योंकि उसे लगता है कि वह फिर से अपने दोस्तों को खो देगा। गुरेन ने यू को मिलिट्री स्कूल में भर्ती कराया है, लेकिन गुरेन से बात किए हुए काफी समय हो गया है। वह खुद को निलंबित करने की कोशिश करता है ताकि वह गुरेन से दोबारा मिल सके, लेकिन उसी कक्षा की लड़की शिनोवा उसे अच्छा व्यवहार करने के लिए कहती है, क्योंकि गुरेन ने कहा है कि जब तक तुम दोस्त नहीं बनाओगे तब तक वह तुम्हें सेना में शामिल नहीं होने देंगे। क्लास के बाद शिनोवा यू को एक नोट देती है जो गुरेन का है, और यह भी बताता है कि शिनोवा को यू के व्यवहार पर एक रिपोर्ट लिखनी है। फिर वे दोनों कुछ आवाजें सुनते हैं और बाहर जाते हैं और देखते हैं कि कुछ लोग अपने सहपाठी योइची को धमका रहे हैं। यू उसे बचाने जाता है, लेकिन शिनोवा कहती है कि अगर तुम उन लड़कों को मारोगे तो तुम्हें सेना में शामिल नहीं होने दिया जाएगा, और इसलिए उसे पीटना भी पड़ता है। यह सब खत्म होने के बाद योइची उसे बताता है कि उसने मिलिट्री स्कूल में क्यों दाखिला लिया है, क्योंकि वह अपनी बहन की मौत का बदला लेना चाहता है जिसे एक वैम्पायर ने मार डाला था। तभी एक बड़ा धमाका होता है और सारे बच्चे इधर उधर भागने लगते हैं क्योंकि वहां एक वैम्पायर आ गया है। शिनोवा मून डेमन कंपनी से संपर्क करता है, जहां यू अपनी तलवार उठाता है और पिशाच से लड़ने के लिए कक्षा में जाता है, जो एक छात्र को काटने वाला था। तभी यू वहां आ जाता है और वैम्पायर उसकी तरफ बढ़ने लगता है। यू का खून पीने के लिए पिशाच बहुत शक्तिशाली होता है और वह यू पर हावी होने लगता है। फिर जैसे ही वैम्पायर दूसरी लड़की को काटने वाला था, वैम्पायर का ध्यान भटकाने के लिए यू वहां आ जाता है। फिर जैसे ही पिशाच यू पर हमला करता है, यू आखिरकार अपनी तलवार पिशाच के पेट में डाल देता है। तभी गुरेन पीछे से आता है और वह अपनी तलवार पिशाच की छाती के चारों ओर रखता है, जो पिशाच को मार डालता है। यू गुरेन से मुझे अपनी टीम में शामिल करने का अनुरोध करता है, लेकिन गुरेन का कहना है कि मुझे उन लोगों से नफरत है जो टीम से नहीं लड़ते। यू योइची को गले लगाता है और यह सोचकर रोने लगता है कि उसे लगा कि वह अपने दोस्त को खो देगा। शिनोवा गुरेन को बताती है कि यू ने आखिरकार अपना एक दोस्त बना लिया है। एक सपने में यू अपने दोस्त मीका को देखता है और जब वह होश में आता है तो योइची उसके बगल में बैठा था। शिनोवा वहां आती है और बताती है कि आप दोनों को मून डेमन कंपनी में शामिल कर लिया गया है। यू की बढ़ती ताकत को देखकर गुरेन ने फैसला किया कि उसे एक शापित हथियार देने का समय आ गया है। यू, योइची और बाकी बच्चे गुरेन का अनुसरण करते हैं और उस कमरे में जाते हैं जहां उन्हें यह शापित हथियार दिया जाएगा।
गुरेन उन्हें समझाते हैं कि यहाँ जो समारोह होने जा रहा है उसका क्या महत्व है। वो बताता है कि यहाँ हर शापित शस्त्र में एक शक्तिशाली राक्षस है और जब तक यह राक्षस तुम्हें न ले ले तब तक तुम इन अस्त्रों का प्रयोग नहीं कर सकोगे। आपको उनकी वास्तविक शक्ति नहीं मिलेगी। अब जैसे ही रस्म शुरू होती है, यू हरी तलवार निकालकर तैयार हो जाता है और एक बेहद अजीब जगह पर पहुंच जाता है जहां उसकी मुलाकात एक राक्षस से होती है। यू उसे इस हथियार की शक्ति मुझे देने के लिए कहता है। दानव उससे पूछता है कि तुम्हें इस शक्ति की आवश्यकता क्यों है। यू उससे कहता है कि मैं बदला लेना चाहता हूं क्योंकि मैंने अपना परिवार खो दिया है। तभी उसे किसी की आवाज सुनाई देती है जो कहता है कि यह काफी नहीं है। यू घूमता है और अपने परिवार को मृत देखता है। यू दानव पर चिल्लाता है कि मुझे वह सारी शक्ति चाहिए क्योंकि मैं उन सभी लोगों का बदला लेना चाहता हूं जिन्हें मैंने अपने जीवन में खोया है। दानव उसे शक्ति देने के लिए सहमत हो जाता है, लेकिन ऐसा करने के लिए उसे हमेशा मजबूत रहना होगा। जैसे ही दानव को यू में कोई कमजोरी नजर आएगी, यह शैतान उस पर हावी हो जाएगा। दानव बताता है कि उसका नाम असुर मारू है। तब वह अपने होश में आता है और देखता है कि उसे उसका शापित हथियार मिल गया है। वह अपने दोस्तों को देखता है जो अभी भी संघर्ष कर रहे हैं। फिर एक बड़ा धमाका होता है और गुरेन कहता है कि यूची हार गया है और अब शैतान उसके पास होगा। वह यूची को एक दानव में बदलते हुए देखता है और गुरेन यू को बुलाता है। गुरेन यू एक और लड़के किमिजुकी को यूची को मारने का आदेश देता है, लेकिन यू नहीं मानता। यूची को अपनी बहन की एक याद याद आती है जब उसकी बहन ने उसे जाने और छिपने के लिए कहा था और उसने अपनी जान दे दी ताकि यूची जीवित रह सके। यूची अब छिपना नहीं चाहता, इसलिए वह कहता है कि उसे सत्ता की जरूरत है क्योंकि वह अपने दोस्तों और परिवार को बचाना चाहता है और अपने शत्रुओं को मारना चाहता है। और अंत में वह ट्रायल में पास हो जाता है और वह अपने शापित अस्त्र पर नियंत्रण पा लेता है। भावुक होकर यूची ने यू को गले लगाया। गुरेन यूची को खुद को दोष देना बंद करने के लिए कहता है। अब आपको बदला लेना है और अपने दोस्तों की रक्षा करनी है। तब गुरेन यू से कहता है कि तुम्हें अपना नया परिवार स्वीकार करना होगा। फिर वह तीनों को बताता है कि शिनुई नाम की एक लड़की उसके दस्ते का नेतृत्व करेगी और वह तीनों लड़कों को यह भी बताता है कि उन्हें कल पिशाच से लड़ने के लिए भेजा जाएगा जो शिंजुकु शहर पर कब्जा करने जा रहे हैं। अगले दिन वे सभी युद्ध के मैदान के लिए निकल जाते हैं और शिनुई उन्हें बताता है कि वे अभी भी पिशाच से लड़ने के लिए बहुत कमजोर हैं और उनकी ताकत बढ़ाने के लिए वह उन्हें कोई जादुई दवाई देती है। इससे उनकी लड़ने की ताकत बढ़ेगी। एक गोली उनकी ताकत को एक पांच गुना बढ़ा देगी। दो गोलियां उनकी ताकत को दोगुना कर देंगी।
लेकिन अगर कोई तीन गोलियां लेता है तो इससे शरीर को काफी नुकसान हो सकता है और उसकी मौत हो सकती है। ये दवाएं केवल पंद्रह मिनट तक काम करती हैं और फिर दोबारा कमजोर हो जाती हैं। युद्ध के मैदान में पहुंचकर वे सभी गुरेन को देखते हैं जो बहुत कमजोर हो गया है। पिशाच से लड़ते हुए शिनुई उन्हें अपनी ताकत बढ़ाने के लिए एक गोली देता है और उसकी आज्ञा का पालन करते हुए गुरेन को बचाने के लिए आगे बढ़ते हैं। और यह देखकर यू को बहुत गुस्सा आता है जब एक वैम्पायर गुरेन को चाकू मार देता है। वह पिशाच की ओर दौड़ता है और अपना हथियार पिशाच की छाती पर रख देता है। वे एक दूसरे को देखते हैं और यू का गुस्सा शांत हो जाता है जब वह देखता है कि उसने अपने पुराने दोस्त मीका को चाकू मार दिया है। गुरेन यू को अपने हथियार का इस्तेमाल करने और उसे मारने के लिए कहता है, लेकिन यू अपने दोस्त मीका को दोबारा नहीं खो सकता। गुरेन खुद उस पर हमला करता है, लेकिन मीका बच निकलता है। फिर वह गुरेन से माफी मांगता है कि उसने मीका को इसलिए नहीं मारा क्योंकि मीका उसका दोस्त था, इसलिए मीका और फरीद यू और बाकी लोगों को मारने की योजना बना रहे हैं। गुरेन खतरा देखकर सभी को वापस जाने के लिए कहता है, लेकिन फरीद यू को रोकता है। फरीद को ताना मारते देख यू को बहुत गुस्सा आता है। वो उस पर हमला करता है लेकिन असफल रहता है। मीका आते हैं और उनसे कहते हैं कि मैं यहाँ से भागने में तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। यू उलझन में है और उससे पूछता है कि तुम फरीद के साथ क्यों काम कर रहे हो, उसने हमारे परिवार को मार डाला है। लेकिन मीका उसके सवालों का जवाब नहीं देता और वह सिर्फ इतना कहता है कि लोग आपको अपने फायदे के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन यू मीका की बात नहीं मानते हैं। लेकिन जैसे ही वह पीछे मुड़कर देखता है तो उसे अपना नेता शिनुआ ऐसा दिखता है जैसे किसी पिशाच ने काट लिया हो। यह देखकर उसके अंदर एक बदलाव आ जाता है और उसकी बाईं आंख लाल हो जाती है। और फिर वह एक अजीब जगह पर पहुंचता है जहां उसे एक राक्षस मिलता है। यू उससे कहता है कि तुम मुझ पर हावी होने की कोशिश कर रहे हो, जिस पर वह कहते हैं कि मैं ऐसा नहीं कर रहा हूं, तुम्हारे अंदर एक भूत है जिससे मैं बहुत डरता हूं। और वह कहती है कि बहुत देर हो चुकी है, आपके अंदर का जानवर आप पर हावी होने वाला है। और हम वास्तव में देखते हैं कि यू की एक आंख काली हो जाती है और वह एक राक्षस की तरह बदलने लगता है। मीका यू से बहुत डरता है और अपने दोस्त से बात करना चाहता है, लेकिन यू ने उस पर हमला कर दिया। क्राउली, एक शक्तिशाली पिशाच जिसने शिनुआ को काट लिया था, यू के पास आता है। यू क्राउली से लड़ता है और अपनी ताकत से सभी इमारतों को नष्ट कर देता है और जमीन पर एक बड़ा सा गड्ढा बन जाता है। इस तबाही को देखकर क्राउली और भी ज्यादा डर जाता है और यू गुस्से में अपने धारदार हथियार से एक बहुत बड़ा काला खंभा बना देता है। क्राउली टावर के अंदर पहुंच जाता है और टावर के ऊपर एक रोशनी आती है जो खंभे को नष्ट कर देती है। उसके बाद यू शिनोवा को देखता है और उसकी ओर दौड़ता है। वह पागलों की तरह सबको मारता है।
जैसे ही वह शिनोवा को मारने वाला था, मीका बीच में आ जाता है और खुद को कुर्बान कर देता है। गुरेन शिनोवा पर चिल्लाता है और कहता है कि तुम अभी भी यू को बचा सकते हो। यू को बचाने के लिए शिनोवा यू को गले लगाती है और उसे वापस आने के लिए कहती है। और फिर यू वापस इंसान में बदल जाता है और उसके मुंह से खून निकल रहा होता है और वह जमीन पर गिर जाता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।